नमस्ते बच्चों, ठाड़े मानागर पलिका के वर्चिर क्लास्रून में आठ सभी बच्चों का स्वागत हैं। आज हम दस्वी का इम्मांदारी की तती मुर्ती, यह जो पाठ है, इसका हम अध्यान करेंगे। देखो बच्चों, इमांदारी, इमांदारी यह जो शब्द है, यह शब्द सुनते ही हमारे आखों के सामने एक अलग सी भावना तरलती है। जिसे क्या होती है इमांदारी, इमांदारी किसे कहते है। मान लीजे कि आप कहें पर बैठे हो, या किसी के यह गए हो, आपके सामने कुछ सामन पड़ा है, कुछ पैसे पड़े हैं, और आपने उठा कर अपने जेब में डाल दी है। जिसे इमांदारी होई क्या? नहीं, इस चोरी होई। तो आप इसा करते हो, तो आप इमांदार हो गया? नहीं, आप इमांदार नहीं हो। अगर आपको किसी की भी छोटी से छोटी चीज मिलती है और आप उसको return करते हो, देते हो, तो उसको इमानदारी बोलते हैं. अगर आप में किसी को शब्द दिया है, वचन दिया है, किसी बात का उसको यह किया है कि मैं अपनी बात पूरी करूंगा, वचन दिया है और अगर आप वबात पूर न करते हो, उस वचन के हिसाब से, उस दिये हुए शब्द के हिसाब से, तो आप इमानदार हो कोई कोई लोग ऐसे होते है कि किसी से पैसे उधार लेते हैं, तक्के पर उधार लेते हैं और जब देने की बारी आती है, तो या तो रस्ता मुकर कर निकल जाते हैं या तो बोलते हैं कि अभी है नहीं, आएगा तो दूँगा, नहीं है तो कहां से दूँगा जो तारिक दी होती हो पैसे देते हैं." किसी लोगों का इसा होता है, पैसे तो ले लेते हैं, लेकिन वापस नहीं करते. कोई लोग ऐसे होते हैं, कि पैसे लेते हैं, बोलते हैं कि मैं आपको बैचे दूँगा Townra 1 Sw taught Equatly Kingdom पिर क्या करते हैं, एक महिना बेज देते हैं, दो महिना बेज देते हैं, तो आपको इतना बेज दिया ना, तो आपका पैसा उसमें अधा हो गया, ऐसे लोग भी हैं. मतलब वो अपने वचन के पूरे नहीं होते, जब उनको जरूरत होती है, तब वो लोग रोते हैं, बिलबिलाते हैं, गिलगलाते हैं, गिलगडाते हैं, और अपना काम निकाल देते हैं, ऐसे लोगों से बहुत जीवन में सावधा होनेना चाहिए, बचों, और ऐसे लोगों क वो हमें पैचानने की भी शक्ति होने चाहिए। इंसान को पैचानने की शक्ति कैसे होती है। अगर आप किताबे पड़ोगे, उसका पठन, मनन, चिंदन करोगे, तो आप में एक अपने आप सरस्वती की शक्ति आ जाएगी, एक प्रेणा आ जाएगी। इस सामने वाला इंसान कोन है, क्या है, आप उसको जान सकोगे, भाप सकोगे, इस तरह से। इमांदार की प्रती मुर्ति, इमांदारी क्या होती है, सच्चा ही क्या होती है। इस पाठ में इस लिखत में बताने का प्रयास किया है। में इमांदारी की पतीमूृथीमें यह सुनुर शास्त्री जी जो उनके इनके पता जी थे रालबादु शास्त्री जी वह इतने इमांदारी थे जिने बड़े ओदे पर काम कर वहे थे, ग्रोह मंत्री, प्रधान मंत्री, लेकिन उनका रहन सहन काफी सीधा साधा था, अपने गांदी जी की तरफ, अपने नेहरु जी की तरफ, तो लेखक में इस पार्ट में यही बताने का प्रयास किया है बच्चों की, आपको ऐसा परिक परिक्षा में दो गुण के लिए आएगा कोई प्रश्न, तो आपने इस पार्ट का अगर सारांश लिख दिया, तो आपको दो में से दो गुण अउगत हो जाएंगे, ठीक है बच्चों, चलों आके देखते हैं, इस पार्ट का जो परिचे हैं बच्चों, उनका जनम 1950 में हुआ, परिचे सुनिर शास्त्री भारत के द्वितिय प्रदान मंत्री लाल बादरु शास्त्री के पुत्र है, पतलब यह जो लेखक महराज है, ते कोन है सुनिर शास्त्री, उनके पिताजी कोन है लाल बादरु शास्त्री, ते कोन थे भारत के दूसरे मुख्य मंत्री, ध आपको कविता, संगीत और सामाजिक कार्यों में विशिश लगावनें। सामाजिक आर्थिक बदलाव उपर आपने विचारों के पत्र पत्रिकाव में व्यक्त करते हैं। आपकी प्रमुकृतिया हैं। लाल बादु शास्त्री मेरे बाबुजी इस पुस्तक का अंगरे जी अनुवाद भी हुआ है। गद्य संबन्दे। प्रस्तुत पार्ट में क्या बताया बच्चों कि एक संस्मरण, एक याद, जो याद हुती है न। वो काफी दिल को, मन को जुर-जुरी से पैदा करती है मन में। खुशी कि लहर आ जाती है जब याद आती है किसी अच्छी बात की। संस्मरण लेखग स्वर्गिय लालभादो शास्त्री जी की इमानदारी, सादगी, सरलता, सच्चाई और परदुख का तरता आदी गुणों को बड़े अच्छे ढंक से उजागल किया है। मतब इमानदारी क्या है। इमानदारी दूसरों के पते इमानदार, सादगी, सरलता, सच्चाई और परदुख। उन्हें के दूसरा दुखी है, प्यासा है, भूका है। ये जानने की हमारे अंतर्मन में एक भावना जगरत होने चाहिए। आगे देखें बच्चों, शुरू करते हैं। हमने अपने जीवन में बाबुजी के रहने अभाव नहीं देखा। उनके रहने के बाद जो कुछ मुझ पर बीता, वो एक दूसरी तरह का अभाव था। मुझे बैंक की नोकरी करनी पड़ी। अब बच्चों, आप मेंसे तो बहुत से बच्चे होते हैं। ऐसे लोग बहुत से लोग होते हैं। तो वह जो खलल है, वह जो दुख है, वह दुख लेखक में इस पहले 4 पंक्ती में गर्त किया है। कि पिता जी नहीं होने के कारण जीवन में कौन-कौन सी समस्या को सामना करना पड़ता है कि सब कुछ होते हुए भी ऐसा लगता है कि मेरा इस दुनिया में कुछ नहीं है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है तो इस तरह से उनको बहुत दुख लगता है कि अगर पिता जी होते तो क्या होता? पिता जी थे तब क्या था? एक दुनिया अपनी होती है जब पिता का हाथ सर पे होता है और जब पिता का हाथ सर पे नहीं होता है तो बच्चों वो जीवन जीने के लिए बहुत कठी होता है लेकिन उससे पुर्व बाबुजी के रहते में जब जन्मा था तब ये उत्तर पदेश में पुलिस मंत्री थे उस समय गुरुव मंत्री को पुलिस मंत्री कहा जाता था इस अंडरलेंग करुशवर्ड को इस लाइन को याद रखो इसलिए मैं हमेशा कलपना किया करता था कि हमारे पास ये छोटी गाड़ी नहीं बड़ी आलिशान गाड़ी होनी चाहिए बाबुजी पैदान मंत्री हुए तो वहाँ जो गाड़ी थी वह थी इंपाला शेवरलेट तब के जमाने की एकदम सबसे बड़ी उच्चतम गाड़ी तो वह गाड़ी को देखकर इसा लगता था कि अगए कोई यहाँ नहीं होगा तो मैं तुरन स्टार्ट करके गाड़ी को एक फेरफटकाब मारके आ जाओंगा दूर तक लाउंड रव करके आ जाओंगा उसे देख देख बड़ा जी करता मोका मिले और उसे चलाओं प्रधान मंत्री का लड़का था कोई मामूली बात नहीं थी सोचते विचारते कलपना उडान भरने के एक दिन मोका मिल गया धीरे धीरे हिम्मत भी खुल गई थी और देने की हमने बाभू जी के नीजी सचिव से कहा साय साइब जरा ड्राइवर से कहिए इंपाला लेकर रेजिडेंस की तरफ आ जाए रेजिडेंस रेजिडेंस इंग्लिश शव्द है बच्छो मतलब जहां पर सोसाइटी होती है बहुत सारी बीडिंगे होती है या तो इतने ही बड़े का इतना बड़ा पदाधरी कारगा मैं बैटा हूँ तो वो अपने सचिव से बोलता है कि सचिव शाह साब जड़ा गाड़ी रेसिडेंस के लेके आईए लेके आईए मतलब यह गूं के आएगा इस तरह से दो मिनिट में गाड़ी आकर दरवाजे पर लग गए अनिल भाईया ने कहा मैं तो इसे चलाओंगा नहीं तुम भी चलाओ मैं आके बड़ा ड्राइवर से चाबी मांगी बोला तुम बैठो आराम करो हम लोग वापस आते हैं अभी गाड़ी ले हम चल पड़े क्या शान की सवारी थी याड कर बदन में जुरजुरे आने लगी मतलब उनको अभी पिताजितो नहीं है लेकिन वो जो वाक्या है वो जो घटना है तब वो किस तरह से मजाक मस्ती करते थे और किस तरह से अपना हक और अपना हट पुरा करते थे तो उनके बदन में जुरुजर से आई ने के उनके मन में एक खुशी की लेर दोड़ गई इस तरह से जिसके यहां खाना था वहां पहुचा बाचीत में समय का ध्यान नहीं रहा तो देर हो गई याद आया बाबुजी भी आ गए होंगे मतलब वो शाइनिंग मारने के इसमें चक्कर में भूल गया कि गाड़ी एंपला प्रदान मंतरी जी के विजान पहुण गिये और हमारी गाड़ी नहीं है यह भूल गया और वही पर जहां मिर्दोस के याँ खाना खाने गया था वही पर गप्पा शप्पा करते बैठ गया और देर हो गई आभी पिताजी भी घर पर आये होंगे तो पिताजी को यह सब नहीं अच्छा लगता था अब क्या करें वह एकदम अच्छा मिवे पड़ गया आगे देखें वह आपस घरा फाटक से पहले गाड़ी रोग दी बतर जहां पर गाड़ी फाटक तरफ खोलती है उसने फाटक के बहुत आगे पर गाड़ी कड़ी कर दी उतर कर गेट तक आया संत्री को हिदायत दी संत्री, संत्री याने कि जो गेट खोलने वाला चोकिदार होता है उसको संत्री कहाते संत्री को कहाते, हिदायत हिदायत देना याने कि उसको आदेश दिया संत्री को, कि चुप चाप गेट खोलना जोर से मत खोलना मैं गाड़ी धकिरकर अंदर लाता हूँ आवाज मत करना और किसी को बोलना मत तुम्हारे काटी मत ठोकना कुछ मत करना इस तरह से उसको वो हिदायत दे रहाता आदिश दे रहाता सेलिट रुलट नहीं मारना क्योंकि आप सेलिट मारेंगे तो क्या होगा पेर का जोर से बूट का आवाज आएगा और मेरे पिता जी जाग जाएंगे इस तरह से वो सेलिट रुलट नहीं बस दीरे से गेट खोल दो वहाँ आवाज करे तू से बंद मत करो खुला छोड़ दो बाबुजी का डर वो अखट पट सेलिट मारेगा तो आवाज होगी और फिर गेट की आवाज से बाबुजी को हम लोगों के लोटने का अंदाजा हो जाएगा वे बेकार में पुश्टाश करेंगे अभी बात ताजा है सुबह तक बात में पानी पड़ चुका होगा सुबह तक बात में पानी पड़ चुका होगा यानि कि रात गई सो बात गई बात खतम यानि कि जब अगर समझो वो वाक्या है वो बरघड निकल गया टाइम वो तो पिताजी बात में पुछेंगे ने तो इस तरह से लेखा क्या बोलते हैं सुबह तक बात में पानी पड़ चुका होगा संत्री से जैसा कहा गया उसने किया दबे पेर पिछे किचन के दरवाजे में अंदर गुसा जाते ही आम्मा मिले पुछा बाबु जी आए कुछ पुछा तो नहीं बोली हाँ आगे पुछा था मैंने बता दिया आगे कुछ कहने कि इमत नहीं पड़ी यह जानने सुनने कि बाबु जी ने क्या कहा फिर इदायत दी सुबह किसी को कमरे में मत बेजियेगा क्या बोला मा को कि सुबह किसी को कमरे में मत बेजना राज देर हो गई, सुबह देर तक सोना होगा, सुबह साड़े पांच पौने चर बजे किसी ने दर्वाजा खट खट आया, निन टूटी मैंने बड़ी तेज आवाज में कहा, देर राज को आया हूं, सोना चाहता हूं, सोने दो, यह सोचकर कि कोई नोकर चाय लेकर आया दस तक दरवाजी खुलने के टक-टक केसे आवाज। जुझलाता और जोर से विगड़ने मूड में वरवाजी की तरफ बढ़ बढ़ता हुआ, दरवाजा खुला पाया, बाबू जी खड़े हैं, हमें कुछ न सुझा। उन्हें सारी राम कहानी मालूम है, पर उन्होंने कोई तरक नहीं किया, कुछ वाद्रिवाद नहीं किया, कुछ बात नहीं की, न कुछ जाहिर होने दिया, तो फिर क्या बोल रहे थे पिताजी। कि मैं रात बड़ी देर से आया हूं, मैं सोना चाहता हूं। वो पिताजी ने सुन लिया, आगे देखे। हाँ बाबुजी, एक जगह खाने पर चले गए थे, उन्होंने आगे प्रशने किया, लेकिन खाने पर गए तो कैसे, जब मैं आया तो फियेट गाड़ी गेट पर खड़ी थी, गए कैसे। हम इंपाला शेवरलेट लेकर गए थे, बोले ओह, तो आप लोगों को बड़ी गाड़ी चलाने का शोग है, बाबुजी खुद इंपाला का प्रयोग न के बराबर करते थे, और वो किसी स्टेट गेस्ट में आने पर ही निकलती थी, उनकी बात सुने, मैंने अनिल भाया की के तरफ देख आख से इशारा किया, मैं समझ गया था, यह इशारा इजाज़त का है, अब हम उसका आये धिल प्रयोग कर सकेंगे, चाय खत्मकर उने ने कहा, सुनें, जरा ड्राइवर को बुला दीजिए, मैं ड्राइवर को बुला लाया, उससे उन्होंने पूछा, तुम लॉग बुक रखते हो न, उसने हाँ मैं उत्तर दिया, उन्होंने कहा, एंट्री करते हो, कर कितनी गाड़ी इन लोगों ने चलाई, वह बोला 14 किलो मिटर, हाँ, आप देखो, मतलब उन्होंका ऐसा था इमानदारियने के, कि किसी दूसरे का हो, या अपने अमजा नोकरी क करनी चाहिए, इस तरह से, उन्होंने हिदायत दी, उसमें लिख दो, 14 किलो मिटर नीजी उपयोग, क्या लिख दो, 14 किलो मिटर नीजी उपयोग, मतलब वह गाड़ी हम लोगोंने हमारे खुद के काम के लिए चलाई है, इसे उसमें लिख दो, ऐसा आदेश दिया, फिन्ह अम्मा को बुलाने के लिए, अम्मा जी के आने पर बोले, साहिस आप से कहना, साथ पैसे प्रती किलो मिटर के हिसाब से पैसे जमा करवादे, जै बोले, साहिस आप को साथ पैसे प्रती किलो मिटर, देखो कुछने वाली बात है, आज लोग साथ किलो रुपे और आसी किलो कि उस उदमाने में 60 पेसे किलमेटर था तो उनको ऐसा लगा कि हमने क्यूँ शासन का सरकार का पैसा क्यूं कि हमें गाड़ी खरी नहीं गाड़ी वापनी चाहिए नहीं वापनी चाहिए तो उनको इसके खिलाप थे वो पितना जो उनका कहना था हम और अनिर भाईया वहार रुक नहीं सके जो रुलाई छुटी तो वो हमां कमरे में भाग कर पहुंचने के कि बाद हुई काफी देर तक बंद नहीं हुई, दोनों ही जन देर तक फूट फूट कर रोते रहे, फूट फूट कर रोना जोर जोर से रोना, वे जोर जोर से रोते रहे, क्यों? क्योंकि उन्होंने गल्टी की न, दूसरों की चीज़ वापरी थी, बेहिमानी की थी, इसलिए आप से यह बात शान के तहत नहीं कर रहा, इसलिए कि यह बाते अब हमारे लिए आदरश बन गई है सक्रिय राजनिती में आने पर सरकारी पद पाने के बाद क्या उसका स्थुर्वियो करने की हिम्मत मुझ में हो सकती है आप ही सोचे, मेरे बच्चे करते हैं कि पापा, आप हमें साइकेल से भेचते हैं पानी बरसने पर रिक्षे से स्कूल बेचते हैं, पर कितने ही दूसरे लोगों के लड़के सरकारी गाड़ी से आते हैं, वे छोटे हैं, उन्हें कलेजा चीर कर नहीं बता सकता, समझाने की कोशिश करता हूँ, जानता हूँ, मेरा यह समझना कितना कठिर है, फिर भी यह समय ह होने पर भी कभी-कभी अपनी गाड़ी से छोड़ देता हूँ, अपना सरकारी ओधा, ओधा यानिके पद, पोस्ट, छोड़कर आया हूँ, आपके साथ यह सब फिर जिक्र तक तनिक ताजा और नया महसुस करना चाहता हूँ, कोशिश करता हूँ, नीव को पुन्ह, संजो ना सवर्णा की मेरे मन का महल आज के इस तूफानी जहंजावत में खड़ा रह सके, यानिके मेरे जो बच्चे हैं, जो मेरे नीव हैं, ये अगर गरत रास्ते पर चलेंगे, इनको दूसरों की चीज इस्तमाल करने के अगर आदत पढ़ जाएगी, तो जीवन में ये कभी स देते थे और मैं कैसा गर्व अनुभो करता था, एक होड़ती कि जो हम भाईयों में लगी रहती थी, किसे कितना काम दिया जाता है और कौन उसे कितनी सफाई से करता है, एक दिन बोले सुनिर, मेरे आलमारी काफी बेतरतीब हो गई है, तुम उसे ठीक कर दो और कमरा भी ठ बेतरतीब यहने के अस्तावेस्त होना, बिखल जाना, वे कुर्टे बुला, कोई यहां से फट रहा था, बेतरतीब यहने के अस्तावेस्त होना, मैंने स्कूल से लोटकर वह सब कर डाला, दूसरे दिन मैं स्कूल जाने के लिए तयार हो रहा था, बाबुजी ने मुझे ब कर दिया, मैं बहुत खूश हूँ, पर मेरे कुर्टे कहां है, उन्होंने पूछा यह कौन सा महिना चल रहा है, मैंने जवाब दिया, अक्टूबर का अंतिम सक्ता, उन्होंने आगे जोडा, अब नवंबर आएगा, जाड़े के दिन होंगी, तब यह सब कहां आएंगे, उप अगर फटा हुआ है तो कौन देखेगा उपर से मैं कोट पहन लूँगा ठंडी का दिन ठंडी का मोसम है यानि कि वो फटा हुआ खुरता भी नहीं पेगना चाहते थे क्योंकि पैसा का अपवय नहीं करना चाहते थे मैं देखता रह गया क्या कर रहे है बाबुजी वे करते जा रहे थे यह सब खादी के कपड़े हैं बड़े मेनद से बनाये हैं बीनने वालों ने इसका एक-एक सूत का कान आना चाहिए यहीं नहीं मुझे याद है मैंने बाबुजी के कपड़ों की तरफ ध्यान देना शुरू किया था क्या पॉंटे थे किस किफायत से रहते थे मैंने देखा था तो कैसे सस्ते विस्ते कपड़े पेंथे थे एकदम पधार मंद्री होने के बावजूद भी वे कपड़े सस्ते पेंथे थे आजे देखें एक बार उन्हेंने अम्मा को फटा हुआ कुर्ता देते हुए कहा था इनके रुमाल बना दो बाबुजी का एक तरीका था जो अपने आप आकरशित करता था वे अगर सिधे से कहते सुनिल तुमें खादी से प्यार करना चाहिए तो शायद यह बाद कभी मेरे मन में घर नहीं कर पाती थी पर बाद कहने के साथ साथ उन्हेंने अपने व्यक्तित्व का आकरशन था जो अपने में सामने वाले को बाद लेता था वो स्वता उन पर अपना सब कुछ निछावर करने पर उतार हो जाता सब कुछ निछावर करना अरपण करना हमा बताती है हमारी शादी में चड़ावे के नाम पर सिर्फ 5 ग्राम सोने के गहने आये थे लेकिन जब हम विदा होकर रामनगर आये तो वहां उन्हें मुझे को कोई घाटा लगा था किसी तरह से बाकी का रुपिया देने की जिम्मेदारी हम पर आ पड़ी बात क्या थी उसकी ठीक से जानकारी लेने की जरूरत हमें नहीं सुच और नहीं इसके बारे में कभी कुछ पूछताच की एक दिन तुम्हारे बाबुजी ने उनकी मुसीबित होई पर यह सोचा कि उनकी प्रसन्नता में हमारी खुशी है हमने गहने दे दिये के वर टिका नत्युनी बिच्छिया रख लिए वे हमारे सुहाग वाले गहने थे उस दिन तु उन्होंने कुछ नहीं कहा और दूसरे दिन अपनी पीड़ा न रोक सके कहने लगे तुम जब मिर्जापूर आओगी और लोग गहनों के सुमंद्य में पूछेंगे तो क्या कहोगी लेकिन उसने अपने देवर जी के लिए उनकी समस्या छोड़वाने के लिए अपने गहने दे दिये परिक्षा में तुमको ये दो गुण के लिए प्रशना आएगा बच्चों की पार आएगे और कहा उसके लिए आप चिंता न करे हमने बहाना सोच लिया है हम कह देंगी कि गांदी जी के कहने के अनुसार हमने गहने पहिनना छोड़ दिये इस पर कोई भी शंका नहीं करेगा तुम्हारे बाबुजी तनिक देर चुप रहे फिर बोले तुम्हें यहाँ बह समझता हूँ तुम्हारा विवाह बहुत अच्छे सुखी परिवार में हो सकता था लेकिन अब जैसा है वैसा है जो है सो है तुम्हें आराम देना तो दूर रहा तुम्हारे बदन के सारे गहने भी मैंने उतरवा दिये उनको बहुत दुख लगा इस बात का हम बोली उनकी तो हो तो मुझे और गहनों की क्या ज़रूरत है इस तरह से उसकी बीवी नी कहा हमें बस वही चाहिए आप उन गहनों की चिंता न करें समय आने पर फिर बन जाएंगे सदा ऐसे ही दिन थोड़े रहेंगे सुख दुख तो सदा ही लगा रहता है सुख दुख तो सदा लग जाता है एक तो दस्तक और दूसरा बे तर्तीब तर्तीब अस्तावेस्ते याने के बिखरा हुआ यह दो शब्द पूछी जाते हैं और मुहावरे में फूट-फूट कर रोना यह परिक्षा में आता है शब्द तो मुहावरा तो इसका मतलब है जोर-जोर से रोना तो आप अपनी वाक्य में इसका प्रयोग कर सकते हैं शास्ती जी की सोभावगत विशेश्ता मतलब उनकी सोभाव क्या है कैसा है उनका सोभाव तो आपको यह परिक्षा में दोवन के लिए आएगा बच्चो इमानदारी सादगी दूसरों की सहायता करना और सरलता इस तरह से आप अपने आपकी प्रश्णा पत्रिका में लिखना है ठीक है आगे देखो यह आपको स्वोमत के लिए भी आएगा और आप इसकी कहानी भी लिख सकते हो मतलब परिक्षा में समझाओ अगर इमानदारी किसे कहते है इसके लिए आपको अगर कुछ लिखना है तो आपको दोग इसले से में आपके क्कगनिका भाव लड़कीयों का घर में कामों में साह keफा करना बहुत दूर से पाम्ला ना पढ़ाई के लिए एक समय मिलना लड़कियों का समस्या पर चारचा करना समस्या सुजने का उपाए होजना जाओ की साहे तके प्रयोग करना और सफलता पान यह आपकी कापी में खुद नहीं लिखना है ठीक है आगे देखिए बच्चो तो यह पार्ट आपको समझ में आया होगा इस तरह से मैं आपकी धन्यवाद करते हूँ वह प्चल करते हैं आपकी लिखना है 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 आपकी लिखन देखो बच्चो मैं आशा करती हूँ कि यह पार्ट आपको समझ में आया हुए और इसके जो स्वाध्या में दिये गए यह प्रिष्णा आप टिक से लिख लो ए ब्लैक बड़ पर वीडियो पॉस करके आप यह सब लेना यहां का भी लिख लेना और यह इस सेट का भी लिख यह आपको परिक्षा में दो दो गुण के लिए आता है वर्चो तो आपको बुदे ना एक मराटी में कावात है तो उस तरह से आपको यह सब एक एक गुण एक कट्टा करके आपको खबसे कम 90% के उपर जाना है तो कि उप्योजित लेकन बहुत जरूरी है ठीक है तो यह आपको समझ भयाए होगा इसी में आशा करते है धन्यवाद